आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ देखो इस question में मुझसे क्या पूछा है that an open and an closed organ pipe have the same length then the ratio of pth mode of frequency of vibration of air in two pipe is तो देखो जोशन मुझसे क्या बोल रहा है कि मेरे पास दो organ pipe है एक open organ pipe है और एक closed organ pipe है दोनों की lengths है में तो मुझसे पूछा है कि pth mode of frequency of vibration of air यानि कि जो frequency of vibration होगी pth mode of frequency होगा उसका ratio मुझे बताना है दोनों pipes में ठेक है तो देखो कैसे करेंगे इसको मैं जानता हूँ कि for closed pipe जो closed pipe होता है उसके लिए जो pth mode of frequency होता है वो कितना होता है pth mode of frequency for closed pipe कितना होता है इसको बोल लेते हैं mu cp या vcp बोल जाते हैं closed pipe के लिए यह होता है v by 4L into 2p minus 1 closed pipe के लिए मारे पास इतना होता है और for open pipe कितना होता है for open pipe open pipe के लिए मैरे पास होता है let's say इसको v op बोल लेते हैं और यह होता है v by 2L into p तो यह open pipe के लिए होता है मुझसे पूछा है कि pth mode of frequency का मुझे ratio निकालना है यानि कि मुझे निकालना क्या है मुझे निकालना है VOP by VCP यह मुझे निकालना है ठेके तो क्योंकि मुझे पहले open बता रहा है then close बता रहा है तो हम VOP by VCP ही निकालेंगे ठेके तो यह कितना हो जाएगा VOP मुझे given है V by 2L into P divided by VCP कितना given है 4L sorry V by 4L into 2P minus 1 ठेके यानि V by 4L into 2P minus 1 तो यहां से मैं देख सकता हूँ कि L से L मेरा cancel हो रहा है और V से V भी cancel हो रहा है ठेके और यह 2 से यह 2 times cancel हो रहा है यानि कि V open pipe divided by V closed pipe यह कितना आ गया मेरे पास 2P divided by denominator में कितना है 2P minus 1 यह आ गया मेरे पास Pth mode of frequency का ratio in open pipe and closed pipe ठेक है तो this is our answer तो अगर options में देखे हैं तो 2P upon 2P minus 1 option number 2 मुझे मेरा answer समय चोता हूँ दिख रहा है तो इस question का answer हो जाएक option number 2 I hope आप लोगों को clearly समझाया होगा Thank you